पंजाब में पिछले एक साल के दौरान आम आदमी पार्टी भ्रष्टाचार के खलाफ जबरदस्ट एक्षर में हैं। भ्रष्टाचार पर रोक लगाने के लिए सरकार की तरफ से बकाइदा एक हेलप लाइन नंबर भी जारी किया गया है। हम उस नंबर के बारे में भी आपको जानकारी देंगे लेकिन उससे पहले आप हमारा चानल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार आप देख रहे हैं जनभावना टाइमस आपके साथ मैं हूँ आंकेता। मुख्यमंत्री से कर सकते हैं। तो वहीं पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत्मान ने अब भ्रष्टाचार निरोधक हेल्पलाइन के जरिये हुई का पूरा ब्योरा दिया है। उन्होंने बताया है कि कितने अधिकारियों पर एक साल के दौरान गाज गिरी है। मुख्यमंत्री भगवंत्मान ने बताया कि पिछले एक साल के दौरान भ्रष्टाचार निरोधक हेल्पलाइन के जरिये तीन सो भ्रष्ट सरकारी अधिकारियों और मुलाजिमों के खलाफ एंटी करुप्शन एक्ट के तहद कारवाई की गई है। सीमान का कहना है कि आम आत्मी पार्ठी ब्रहष्टाचार विरोधी अंडोलन से निकली हुई पार्टी है। हाँ अपने राज्य में ब्रहष्टाचार को किसी भी हालत में बरदाश्ट नहीं करने वाले। सीमान ने लोगों से एक खास अपील भी की है। उन्होंने लोगों से कहा है कि मैं पंजाब के निवासियों किसे अपील करना चाहता हूँ कि अगर उन्हें ब्रहष्टाचार को लेकर कोई भी शिकायत करनी है तो उनके पास सीधे अंटी करुप्शन हेलपलाइन पर कॉल करने का विकल्प है वो किसी भी तरह से ब्रहष्टाचार की जानकारी यहां पर दे सकते हैं ताकि पंजाब के सरकारी दफ्तरों को सारे विभागों को ब्रहष्टाचार मुक्त किया जा सके मुख्यमंत्री भगवंत्मान ने पिछले साल 23 माच को अंटी करुप्शन हेलपलाइन जारी किया था पंजाब में अंटी करुप्शन हेलपलाइन नमबर 9501200200 है जिस पर डाइल करके आप अपनी शुकायत दर्श करवा सकते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जाने के लिए जुड़े रहे चनभावना टाइम्स के साथ नमस्कार